ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज मार्गशीर्ष महात्म्य का दूसरा अध्याय है। भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना है कि वह अपना स्नेह हम सब पर सदैव बनाए रखें। चलिए अब आपको सुनाते हैं मार्गशीर्ष महात्म्य का दूसरा अध्याय। यह वार्ता सुनकर श्री ब्रह्मा जी भगवान विष्णु से कहने लगे कि हे देवेश, हे केशव, आपने विष्णु प्राप्ति का कारण मार्गशीर्ष मास का विधि पूर्वक सेवन करने को कहा। सो हे देवेश, उसकी विधि क्या है? श्री भगवान कहने लगे कि आलस्य को छोड़कर मनुष्य रात्रि के अंत में उठकर विधि पूर्वक आचमन आदि करके गुरु को नमस्कार कर मेरा स्मरण करे। पवित्र होकर मौन धारण कर भक्ति से मेरे सहस्त्र नाम का कीर्तन करे। ग्राम के बाहर जाकर यथाविधि मल और मूत्र का त्याग करे। मृतिका आदि से शुद्ध होकर दंत धावन पूर्वक स्नान करके तुलसी के जड़ की मिट्टी को तुलसी पत्र सहित मूल मंत्र अथवा गायत्री मंत्र से अभिमंत्रित करके उस मृतिका को शरीर में लगाकर कर स्नान करे और जल के अंदर नाक को दबाकर अघमर्षण मंत्र को पढ़े। स्नान के लिए तालाब, कुआँ या बावड़ी आदि का जल श्रेष्ठ माना गया है। पहले जो मूल मंत्र कहा गया है वह भगवान का अष्टाक्षर मंत्र ओम नमो नारायण है। पवित्र होकर हाथ में कुशाले आचमन कर अपने हाथ से चार हाथ की चारों तरफ चौकोर स्नान जल में कल्पना करे और इन मंत्रों में गंगा जी का आह्वान करे कि हे गंगे, तुम विष्णु के चरणों में उत्पन्न हुई हो, इसलिए विष्णु रूप ही हो, अतः तुम मेरी रक्षा करो। जन्म से मरण पर्यंत तुमको नमस्कार है। वायु ने जो साढ़े तीन कोटि तीर्थ कहे हैं, जो स्वर्ग, पृथ्वी तथा अंतरिक्ष में है, वह सब तुम्हारे जल में वास करते हैं। तुम्हारी नंदिनी और देवताओं के यहाँ नलिनी नाम भी है। दक्ष पुत्री विहगा, विश्वगंगा, संसार गामिनी के नाम योगी लोग कहते हैं। हे जाह्नवी, शांता, शांति प्रदायनी अर्थात शांति देने वाली हो, इन पवित्र नामों को स्नान के समय सदा पढ़ना चाहिए। इससे त्रिपथगामिनी गंगा सदैव उस स्थान में वास करती है। हाथ जोड़कर ऊपर कहे मंत्रों का सात बार पाठ करें। सिर में अंजलि लगाकर फिर तीन, चार, पाँच अथवा सात बार स्नान करें और नीचे लिखे मंत्र से अभिमंत्रित करके मिट्टी को शरीर में लगाएं।
मृतिका का मंत्र है, हे मृतिके, तुम पर घोड़े चलते हैं, रथ चलते हैं, तुम भगवान विष्णु के चरणों में से नापी गई हो, तुम रत्नों को धारण करने वाली हो। अतः मैंने जो पाप किए हैं उनका नाश करो। हे मृतिके, सैकड़ों बाहु वाले श्री कृष्ण ने वाराह रूप धारण करके तुमको ऊपर को उठाया है। हे सुब्रते, तुम सब प्राणियों की उत्पत्ति का स्थान हो, तुमको नमस्कार है। इस प्रकार स्नान कर विधि पूर्वक आचमन करें और जल के किनारे पर खड़े होकर शुक्ल वस्त्र धारण करें। आचमन कर देवता, ऋषि और पितरों का तर्पण करके दूसरी धोती को धारण करके तर्पण की धोती को निचोड़ें तथा शुद्ध मृतिका को लेकर अभिमंत्रित करके आलस्य को त्याग कर वैष्णव लोग ललाट में यथासंख्य ऊर्ध्व तिलक लगावें। ब्राह्मण बारह, क्षत्रिय चार, वैश्य दो, स्त्री तथा शूद्रों को एक एक, ब्राह्मण मस्तक, उदर, वक्षस्थल, कंठ, दोनों काख, दोनों भुजा, दोनों कान, पीठ, त्रिक अर्थात रीढ़ में बारह लगाने चाहिए। क्षत्रियों को ललाट, हृदय और दोनों भुजाओं में धारण करना चाहिए। वैश्यों को ललाट अथवा हृदय में तथा स्त्री और शूद्रों को केवल ललाट में ही धारण करना चाहिए तथा ललाट में केशव और उदर में नारायण का ध्यान करें। ब्राह्मण वक्षस्थल में माधव का कंठ में, गोविंद का दक्षिण कोख में, विष्णु का बाहु में, मधुसूदन का कानों के मूल में, त्रिविक्रय का वाम पार्श्व में वामन का, वाम बाहु में श्रीधर का, कान में ऋषिकेश का, पीठ में पद्मनाभ का, त्रिक रीढ़ में दामोदर का न्यास करे और हाथ धोकर तिलक जल को भगवान वासुदेव का ध्यान कर सिर पर धारण करे। क्षत्रिय ललाट में केशव का, हृदय में माधव का, दोनों भुजाओं में मधुसूदन का स्मरण करे। अब वैश्य का कृत्य सुनिए। ललाट में केशव का, हृदय में माधव का ध्यान करें। स्त्री और शूद्र ललाट में केशव का ध्यान करें। भगवान कहते हैं कि हे ब्राह्मण, इस प्रकार मेरी प्रसन्नता के लिए पुण्यों को धारण करें। श्याम वर्ण का तिलक शांति देने वाला है, रक्त वर्ण का तिलक वैश्य को करने वाला है, पीत वर्ण का तिलक लक्ष्मी को देने वाला है और श्वेत वर्ण का मोक्ष देने वाला है। इन तिलकों का एकांतवासी होकर महाभाग वाले लोग समस्त लोक के हित में रत रहने वाले धारण करते हैं। बीच में छिद्र छोड़कर विष्णु चरण की आकृति के समान पुंड को धारण करें। मध्य में छिद्र से युक्त तिलक को हरि मंदिर कहते हैं। ऊपर को उठाओ, सुंदर हो, सीधा हो, पतला हो, पार्श्व भाग सुंदर हो और मन को मुग्ध करने वाला हो, यह उत्तम तिलक कहा गया है। और जो बिना छिद्र का तिलक धारण करते हैं वह द्विजों में अधम है और जो द्विजों में अधम बिना छिद्र का ऊर्ध्व पुंड धारण करते हैं वह तिलक में लक्ष्मी के साथ स्थित मुझको अलग करते हैं। अतः छिद्र युक्त पुंड को धारण करें, यदि बड़ा छिद्र हो तो उत्तम कहा गया है। ब्राह्मण भगवान को सलोक्य पद प्राप्ति के लिए सदा हम तिलक को धारण करें। मार्गशीर्ष महात्म्य का दूसरा अध्याय समाप्त होता है। बोले कृष्ण भगवान की जय।